ओम सिरी गनेशाय नमदूस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है तुला राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 1 अगस्त से 31 अगस्त यानि की अगस्त 2023 के महिने के आपकी राशी के महराशी फल के बारे में कैसा रहने वाला है अगस्त के महिने में आपको किनकिन चीजों से फाइदा होगा किनकिन चीजों से आपको साफधन रहना होगा साथ साथ अगस्त के महिने में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वैपार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपुन और शटीक जानकारि इस वीडियो के माद्यम सिम आपको देने वाले है वीडियो बहुत महत्पपुन है इसलिए सुरू से अंतर तक वीडियो को आप पूरा देखें ज्लिए दोस्तों वीडियो का आगे सुरू करें सबसे पहले आप से रिक्वेस्ट करते हैं भगवान भोलेनात के सच्चे वक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें और कमेंट स्पोक्स में जै भोलेनात अवश्चे लिखें जिससे भगवान भोलेनात का सिर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके तो चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशी वालों के लिए एक अगस्त से 31 अगस्त याने की अगस्त 2023 के महीने का यह महत्पपुन समय दोस्तों यह समय आप कड़ी महनत वे परिश्रम से सब कुछ हासिल कर सकते हैं जिसकी आपने तमन्ना की है बड़े बुजुर्गों का इश्ने और आशिरवाद इस समय आपके जीवन की सबसे बड़ी पुंजी रहेगी घर परिवार के साथ समय व्यतित करने से मन बहुती प्रफुल लित रहेगा समय की गती आपके पक्ष में रहेगी शामाजी की दाइरा बढ़ेगा पिछले कुछ समय से चल रही किसी समस्य का समाधान मिलने से आपको यह समय राहत मिलेगी कोई बड़ा निवेस करने के लिए भी समय आपके लिए बहुती उत्तम है दोस्तो साथे साथ यह समय महमानों के आगमन से आव भगत में खुशनुमा समय व्यतीत होगा उपहारों का आदान प्रदान भी इस समय रहेगा आपका बजट भी बिगड़ सकता है परन्तु फिर भी परिवारिक खुशी के आगे यह नगड़ने रहेंगे युवा वर्ग अपने भविश्य सम्बंदी योजनाओं के प्रती काफी गंभीर रहेंगे दोस्तो साथे साथ यह समय किसी सम्मेलन या फिर समारों में जाने का आपको अवसर भी प्राप्त होगा तता सम्मान के साथ आपकी आव भगत भी रहेगी संतान, सम्मंदी, कार्रे जैसे विभा, नौकरी, आदी कार्रे की योजनाओं भी इस समय सफल होंगी महमानों की आवा जाही भी इस समय रह सकती है दोस्तो साथे साथ यह समय उर्जा, जोस और उमंग से आप पणी पून रहेंगे बच्चों के साथ धहरे रखते हुए आप वहवार करें, जिससे वे आपके कायल हो जाएंगे के प्रिकार के खर्चों का भी यह समय है, परन्तु आप मैनेज कर लेंगे अपनों के साथ मनो रंजन में भी समय व्यतीत होगा कहीं से कोई सुब समाचार भी प्राप्त होगा, कार्रे कुशलता के दम पर आप वह उपलब्दी हासिल कर लेंगे जिसकी कभी आपने तमन न की थी दोस्तों साते साते ध्यान रखें कि इन सब किरिया कलापों के बीच आपका कोई महत्पपूर्ण कार्रे भी छूट सकता है जिसकी वज़े से आपको भारी नुकसान का सामना भी करना पड़ सकता है सबी गति विदियो में ध्यान केंदरित रखना आपके लिए अति आवशक है आर्थिक कश्मकस भी रह सकती है कहींवी धन, संबंदी, निवेस, सोच समझ कर ही आपको करना है तो कि पैसा वापस मिलना बहुत मुश्किल रहेगा विद्यार्तियों को अपने प्रितियोगी परिक्षा संबंदी पड़ाही में अधिक ध्यान देने की आवशकता है दोस्तों साथी साथ यह समय सब कुछ ठीक रहते हुए भी आपको कहीं न कहीं रिक्षता का एहसास होगा और अगर मनन करेंगे तो इसकी वज़े कुछ भी नहीं रहेगी अपनी भावनाओं पर तिरोध वे नियंतर रखें क्योंकि इसके प्रवाब से कुछ संबंदी भी खराब हो सकते हैं परन्तु जल्द ही परिस्तितियां कुछ प्रतिकूल हो सकती हैं फिजूल खर्ची से बचें तता घरेलू खर्च का संतुलित बजट बनाना भी आपके लिए अतियावशक हैं कोट केस संबंदीत मामलों में कुछ अर्चने भी आ सकती हैं रिस्तेदारों के साथ वेहवार करते समय आप सावधानी बढ़ते हैं आपके मुह से कोई ऐसी बात निकल सकती हैं जिससे संबंद खराब होने की भी आशंका है इसलिए आपको अपने गुस्से वे आवेस पर जरूर निंतन करना चाहिए किसी पर अत्यादिक भरोसा या विश्वास करना नुकसान दायक हो सकता है बहतर होगा कि आप अपने निर्णे ही सरवोच रखें घर के वरिष्ट सदस्यों के स्वास्त का भी ध्यान रखना आपके लिए आवश्चक है दोस्तों बात अगर परिवारिक वातावरण में आपसी तालमेल वे समान जस बना रहेगा प्रेम संबंदों में एक दूसरे की भावनाओं को शमजना अति आवश्चक है पती पतिनी के बीच कुछ इस समय नोकजों की भी संभव है प्रशंग बदनामी वे अप्यस का कारण बन सकते हैं प्रभाब परिवारिक जीवन पर आप ना पढ़ने दें जीवन साती तथा बच्चों का ओन शहयोग आपको प्राप्थ होगा दोस्तों साती सात यह समय परिवारिक शुक्षांती बनी रहेगी शंतान की शिक्षा वे केरियर संबंदी गती विदियों में आप शहयोग दे पाएंगे घर परिवार में आपसी सोहर्द तथा प्रेम बना रहेगा विपरीत परिस्तितों के कारण प्रेम संबंदों के उजागर होने की भी इस समय संभव ना है प्रेम जीवन के दृष्टी कोण से यह समय आपके लिए बहुती मिला जुला साबित होने वाला है दोस् अश्रम की आवश्चकता है कर रहे विष्तार संबंदी किसी भी योजना को कर रहे रूप में पर्नित करने से पहले अच्छी धरे विचार विमर्ष आप आवश्चा करें नोकरी-पेसा-व्यक्ति भी किसी भी आप प्रिजित व्यक्ति के साथ व्यवार करते समय शाला नि 호 रहें पार्टनरसिप संबन्दी वैपारी क्हती विद्यों पर नजर रखें किसी प्रकार का दोका हो सकता है दोस्तों साथी साथ यह समय करचेत्र में quantity के चक्कर में quality के साथ किसी प्रकार का समझोता आप ना करें कोई बड़ा order आपके हाथ से निकल सकता है या फिर डील भी कैंसिल हो सकती है नोकरी पेशा लोगों के लिए नोकरी में बॉस वे अधिकारी आपके काम से काफी संतुष्ट रहेंगे पदोन नती की भी संभव ना है नोकरी में मनुवांच्छित उपलब्दी मिलने के इस समय आसार है जिससे आपको शीनरी नई तकनीकी आदी का प्रियोग सफल रहेगा लंबित चल रहे कोट केस संबंदी मामलों के पूरा होने का समय आ गया है शरकारी शेवारत व्यक्ति किसी उल्यन में भी पढ़ सकते हैं दोस्तों साथिसाथ यह समय वैपार में नई पार्टियों तथा नए लोगों स विवसाइक संबंद इस्थापित करने से पहले सोच विचार आप अवश्य करें किसी की बातों में आकर आपका अहित भी हो सकता है नोकरी में सह करमी आपके विरुद उच अधिकारियों के भी कान भर सकते हैं इसलिए आप थोड़ा सावधान भी रहें दोस्तों बात अग एक दम सुविवस्थित रखें घर के बड़े बुजुर्गों को स्वास्त संबंदी परिसानियां रह सकती हैं स्वास्त संबंदी लापरवाही बिल्कुल आप ना बरतें दोस्तों साथ साथ यह समय स्वास्त में छोटे मोटे उतार चड़ाव रहेंगे परंतु थोड़ी किसी सावधानी आपको स्वास्त रखेगी यूंतो स्वास्त ठीक रहेगा लेकिन किसी पुरानी बीमारी के प्रती सचेत के और अति आवज्श कतरा हैं दोस्तौ साथ यसाथ आपको अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए यह नियमत योग और प्रन्याम का श होती अच्छा रहेगा